क्योंकि विक्रम पहेली का जवाब नहीं दे सकी थे इसलिए बेताल उड़ गया विक्रम उसे फिर से पकड़ने में काम्याब रहे और दोनों हरिश्चंद्रगड की यात्रा पर पुनहे चलने लगे दूसरे पढ़ाव पर पहुँचकर बेताल अलब विक्रम से सफर की दूसरे पहेली पूछ रहा है आईए देखें कि दूसरी पहेली क्या है दूसरी पहेली तीन बिल्लियां एक समय चूहों से भरा एक राज्य था राज्य के सभी लोग उन चूहों से बहुत परेशान थे इसलिए राज्या ने चूहों को पकड़ने के लिए कुछ बिल्लियों का इंतजाम किया राज्या ने देखा कि तीन बिल्लियां तीन मिनट में तीन चूहों को पकड़ लेती है इस पर राज्या सोचने लगा कि सौ मिनट में कितनी बिल्लियां सौ चूहों को पकड़ लेंगी विक्रम को लगा कि इस पहेली में जरूर कोई पकड़ है इसलिए उन्होंने इस बार ज्यादा गहराई से सोचा फिर उन्होंने बेताल को बताया आप मुझसे यह उमीद कर सकते हैं कि मैं कहूँगा कि अगर तीन बिलियां तीन चुहों को पकड़ने में तीन मिनट लगाती हैं तो उन्हें प्रत्येक चुहे को पकड़ने के लिए एक मिनट का समय लेना चाहिए इस्तिये वही तीन बिल्लियां सो मिनट में सो चुहों को पकड़ लेंगी लेकिन मैं इस बार आपकी चाल में नहीं फसूंगा यह द्रिष्टिकोण मानता है कि सभी तीन बिल्लियां अपना ध्यान एक ही चुहे पर तब तक किंद्रित करती हैं जब तक कि वे उसे एक मिनट में पकड़ना लें और उसके बाद ही अपना ध्यान दूसरे चुहे की ओर मोड़ें लेकिन क्या होगा यदि प्रत्येक बिल्ली एक अलग चुहे का पीछा करे और उसे पकड़ने में तीन मिनट का समय लगे तब भी तीन बिल्लियां तीन मिनट में तीन चुहों को पकड़ लेंगी इस तरहे उन्हें छे चुहों को पकड़ने में 6 मिनट, 9 चुहों को पकड़ने के लिए 9 मिनट और इसी तरह 99 चुहों को पकड़ने के लिए 99 मिनट का समय लगेगा अब आप सोच रहे होंगे कि उन्हें सौवे चुहे को पकड़ने के लिए कितने मिनट लगेंगे, है ना? अगर उन्हें सौवे चुहे को पकड़ने में पूरे तीन मिनट लगते हैं, तो सौ चुहों को पकड़ने में 102 मिनट लगेंगे हमें 100 मिनट में 100 चुहों को पकड़ने के लिए 3 से 4 बिल्लियों के बीच आवशकता होगी और यह भी संभावना है कि यदि 3 बिल्लियां एक ही चुहे के खिलाफ एकठी हो जाएं तो संभावना है कि उन्हें 3 मिनट से भी कम समय लगेगा लेकिन आपकी पहेली मुझे इसके बारे में कुछ नहीं बताती है बेताल आपकी पहेली का उत्तर यह है कि यह प्रेशन ऐस्पष्ट है और बिना यह जाने कि यह बिल्लियां चुहों को कैसे पकड़ती है इसका उत्तर नहीं दिया जा सकता है विक्रम अपने आप से बेहत खुश था और उसे विश्वास था कि इस बार उसका उत्तर सही था बेताल ने विक्रम को कहा कि उसका उत्तर वास्तव में सही था और उसने उसकी बुद्धी के विशे में जो भी कहानिया सुनी थी वे वास्तव में सच लग रही थी चूंकि विक्रम को इस बार सही उत्तर मिला इसलिए दोनों ने हरिश्चंद्रगड की ओर अपनी यात्रा जारी रखी